नमस्कार दोस्तों, काफ़ी सारे भाई लोग मेरे को comment करते हैं, भाई option trading में हमें stop loss इंडेक्स के चार्ट को देख के लगाना चाहिए या फिर प्रीमियम के चार्ट को देख के लगाना चाहिए, दोनों में से क्या सही रहेगा, इसके ऊपर एक वीडियो है वो ज़रूर प्रोवाइड करें। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग इसी के ऊपर बात करेंगे कि इंडेक्स के चार्ट के ऊपर आपको stop loss लगाना चाहिए या फिर आपको प्रीमियम के चार्ट को देख के stop loss लगाना चाहिए, दोनों में से क्या सही रहेगा। मैं यहाँ पे कुछ सजेशन दूंगा, उसके बाद में आप लोग खुद डिसाइड कर सकते हो कि आपको किस पे stop loss है वो प्लान करना चाहिए। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात दोस्तों, अगर आप लोग ऑप्शन बाइंग करते हैं, option trading करते हैं, तो आपको पता होना चाहिए option trading बहुत ही ज़्यादा रिस्की है। तो आप लोगों को हमेशा रिस्क मैनेजमेंट के साथ ही आपको option trading करना चाहिए। यानी आपको option trading करना है तो option trading में आपको रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करना है, खासतौर से आपको ऑप्शन बाइंग के अंदर। अगर आप लोग रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो नहीं करोगे तो आप लोग चाहे इंडेक्स के ऊपर stop loss प्लान करो या फिर प्रीमियम के ऊपर प्लान करो, आपको हमेशा नुकसान होने के चांसेस है वो ज़्यादा रहेंगे। तो सबसे पहली चीज़ आपको ये नोटिस कर लेनी है। अब दोस्तों बात करते हैं, अगर आप लोग इंडेक्स के चार्ट को देख के stop loss लगाओगे तो आपके लिए क्या नुकसान रहेगा। देखिए मैंने यहाँ पे banknifty का चार्ट लगा रखा है दोस्तों। banknifty के चार्ट पे मान के चलते हैं आप लोगों ने अगर इस लेवल के ऊपर बाई किया है, कॉल ऑप्शन को बाई किया है, ये इंडेक्स का चार्ट है, आप लोग कोई भी एक कॉल ऑप्शन को बाई करोगे इस लेवल पे और आप लोग stop loss प्लान करोगे इस कैंडल के लो के नीचे, यानी ये कैंडल है दोस्तों, इसके लो के नीचे ये लो बना हुआ है, इसके नीचे आप लोग stop loss प्लान करोगे। आप देखोगे मार्केट ऊपर गया और ऊपर जाने के बाद में थोड़ा सा नीचे आया, यानी आपकी एंट्री से अभी भी ऊपर है मार्केट, तो भी आपको यहाँ पे थोड़ा नुकसान देखने को मिल रहा है, यानी आपकी पोजीशन में लॉस शो कर रहा है। तो इसका रीज़न क्या है दोस्तों, इसका रीज़न है प्रीमियम डीके, यानी आपने जहाँ पे एंट्री ली उससे मार्केट ऊपर गया, नीचे आया, आपकी एंट्री अभी भी यहाँ पे थोड़ी दूर है तो भी आपको यहाँ पे पोजीशन में लॉस दिखा रहा है। तो इसका मतलब है दोस्तों प्रीमियम डीके। तो ऑप्शन बाइंग में आपको प्रीमियम डीके का सबसे ज़्यादा ध्यान में रखना है दोस्तों। प्रीमियम डीके ज़्यादा होता है और उसी की वजह से ऑप्शन बाइंग में लॉस होने के चांसेस है वो ज़्यादा रहते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है, आपको ऑप्शन बाइंग तभी करना है जब मार्केट में मोमेंटम हो, मार्केट अगर या तो तेज़ी से ऊपर जा रहा है या फिर मार्केट तेज़ी से नीचे गिर रहा है, तभी आपको प्रॉफिट होने के चांसेस है वो ज़्यादा रहेंगे। एंड दोस्तों आपको हमेशा stop loss प्लान करने के लिए मैं आपको बता देता हूँ, मैंने देखिए दोस्तों पर्सनली कभी भी मैंने यहाँ पे इंडेक्स के चार्ट को देख के stop loss कैलकुलेट नहीं किया है।
हो सकता है कि हम लोग मान के चलते हैं कि हमने यहाँ पे एंट्री ली है और हम लोग यहाँ पे stop loss प्लान करेंगे, बट मार्केट देखिए अगर नीचे आता ही नहीं है, इंडेक्स का चार्ट पूरे दिन अगर यहाँ पे साइडवेज रहता है तो क्या हम लोग अपनी पोजीशन को बाहर करेंगे? क्या होगा? क्योंकि हमारा Stop Loss तो यहाँ पे है, मार्केट नीचे आया ही नहीं है और इसी जगह मार्केट साइडवेज चल रहा है, तो यहाँ पे आपका पूरा नुकसान चला जाएगा। यानी आपने कोई प्रीमियम चालीस रुपये में खरीदा है, कोई भी प्रीमियम है, index chart को देख के चालीस रुपये में बाई किया है और आपने Stop Loss इस कैंडल के नीचे प्लान किया है इंडेक्स के चार्ट को देख के, तो आपका चालीस रुपये का प्रीमियम यहाँ पे जीरो हो जाएगा, पूरा का पूरा नुकसान हो जाएगा। मार्केट अगर यहाँ पे इसी जोन पे साइडवेज रहता है तो पूरा जीरो हो जाएगा। तो हम लोगों का Stop Loss क्या रहेगा दोस्तों? तो मैं हमेशा आपको सजेस्ट करूंगा, आप लोग अगर ऑप्शन बाइंग करते हैं तो आपको एक फिक्स Stop Loss रखना है। अगर आपने कोई भी प्रीमियम आपने बाई किया है पच्चीस रुपये में, आपने पचास रुपये में आपने बाई किया है, तो आपको फिक्स रखना है कि मेरे को अगर तीस रुपये से नीचे आता है ये प्रीमियम तो मैं अपनी पोजीशन को एग्जिट कर दूंगा, या फिर आप लोग थर्टी रुपये का Stop Loss लगा लीजिए लगा लीजिएगा। ये आपके लिए रिस्क मैनेजमेंट के लिए बेहतर रहेगा। आप लोग जितना Stop Loss प्लान करते हैं उससे आप लोग कम से कम दो गुना आप लोग हमेशा टारगेट प्लान कीजिएगा, तभी आपके लिए अच्छा रहेगा, आपका रिस्क मैनेजमेंट बना रहेगा और आप हमेशा प्रॉफिटेबल रहोगे। नहीं तो आप अगर इस तरीके से करोगे तो आपको लॉसेस होने के चांसेस है वो ज़्यादा रहेंगे। हो सकता है आप लोग इस तरीके से प्रॉफिट भी बना लो, बट लॉसेज होने के चांसेस है वो ज़्यादा रहेंगे। तो आपको हमेशा रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करना है कि आपको डेली का कितना लॉस लेना है। अगर आपको एक दिन का फिक्स रखना है कि इससे ज़्यादा लॉस हमें नहीं लेना है, चाहे मार्केट ऊपर जा रहा है या फिर नीचे जा रहा है, किसी भी साइड में जा रहा है, आपको हमेशा फिक्स रखना है ताकि आपका रिस्क मैनेजमेंट बना रहेगा और आप लोग ज़्यादा दिन तक मार्केट में टिके रहोगे और आप लोगों को ज़्यादा दिन तक मार्केट में सीखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप लोग प्रीमियम के चार्ट के ऊपर Stop Loss लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप लोग ज़रूर प्लान कर सकते हैं, प्रीमियम के चार्ट के ऊपर लगा सकते हैं। क्योंकि देखिए प्रीमियम के चार्ट में क्या होगा, जैसे कि मैंने यहाँ पे एक forty seven thousand three hundred का कॉल ऑप्शन का चार्ट लगा रखा है। एग्जाम्पल के तौर पर आप लोग देखेंगे अगर इस लेवल पर आपने कोई भी कॉल ऑप्शन को बाई किया और आप लोग प्लान करोगे इस कैंडल के नीचे मैं यहाँ पे Stop Loss प्लान करूंगा, यानी यहाँ पे एक सौ पैंसठ के आसपास में आपने बाई किया है यहाँ पे, और ये है दोस्तों एक सौ तीस के आसपास में है। तो आप लोग क्या करेंगे, यहाँ पे बाई किया, अगर यहाँ पे किसी भी तरीके से मार्केट अगर साइडवेज रहता है, इंडेक्स का चार्ट साइडवेज रहेगा तो ये प्रीमियम डीके हो गया एक सौ तीस आएगा तो भी मैं यहाँ पे एग्जिट कर दूंगा। अगर मार्केट ऊपर जाता है तो मैं यहाँ पे देखिए अपनी जो भी रिस्क मैनेजमेंट है, जो भी आपका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है, उसके हिसाब से आप लोग एग्जिट कर सकते हैं, या फिर इंडेक्स के चार्ट को देख के भी आप लोग एग्जिट कर सकते हैं। कई बार क्या होता है दोस्तों, आपको देखने को मिलता है इंडेक्स के चार्ट में, आप लोग बहुत बार देखे होंगे कि देखिए आपने कोई लेवल पे बाई किया है, जैसे कि आपने इस लेवल पे बाई किया है, मार्केट फर्स्ट कैंडल में जितना ऊपर चला गया उसमें जितना हमें प्रॉफिट शो कर रहा है, उसके बाद में मार्केट नीचे आने के बाद में एक पुल बैक लेने के बाद में उससे भी ऊपर चला जाता है, तो भी हमें इसमें जितना प्रॉफिट हो रहा था, यानी यहाँ पे फर्स्ट टाइम मार्केट जब आया था उसमें जितना प्रॉफिट हो रहा था वो सेकंड टाइम मार्केट ऊपर निकलने के बाद भी हमें यहाँ पे प्रॉफिट उतना शो नहीं कर रहा है। तो ये आपको प्लान करना है कि मार्केट जब मोमेंटम में होता है उस टाइम पे आपको प्रॉफिट बुक कर लेना है, क्योंकि मार्केट जब स्लोली स्लोली ऊपर जाएगा तो भी आपको वहाँ पे प्रॉफिट होने के चांसेस कम रहेंगे, लॉस होने के चांसेस है वो ज़्यादा रहेंगे। तो मेरी सजेशन यही है दोस्तों कि आप लोग रिस्क रिवॉर्ड को फॉलो करें, रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करें। अगर आप लोग stop loss प्लानिंग करना चाहते हैं तो फिक्स अपने दिमाग में रखिएगा कि मेरे को इतने पॉइंट का लॉस रखना है और इतने पॉइंट का प्रॉफिट रखना है। कम से कम वन रेशियो टू का रखना है, ज़्यादा रखते हो तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर आपको वन रेशियो टू भी रखते हो और आ, आपकी दस में से पाँच ट्रेड भी अगर आप लोग विन करते हो तो भी आप लोग यहाँ पे प्रॉफिटेबल रहोगे। तो आपको रिस्क रिवॉर्ड को फॉलो करना है हमेशा दोस्तों। एंड आप अगर प्लान करना चाहते हैं तो आप लोग प्रीमियम के चार्ट के ऊपर है वो stop loss प्लान कर सकते हैं। मेरा यही सजेशन रहेगा दोस्तों। बाकी आप लोग चाहते हो कि आप हमें बताइएगा कि banknifty इंडेक्स के चार्ट को देख के हम लोग stop loss कैलकुलेट कैसे किया जाता है, तो उसके बारे में आप लोग comment कर सकते हैं। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कैलकुलेट करने का प्रोसेस भी बता दूंगा कि थीटा वगैरह को किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, बहुत बहुत धन्यवाद।